दिवाली के बाद कार्तिक शुक्ल द्वितीया को हमेशा भाई दूज मनाया जाता है। बहनें भाइयों को तिलक लगाती हैं और ये परंपरा सदियों से चलती आ रही है। पर क्या आप जानते हैं भगवान श्री राम की भी एक बहन थी, जिनके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे? उनके बारे में हम आपको बताते हैं। उनका नाम शांता था। अक्सर रामायण में उनके बारे में इतनी चर्चा नहीं है, पर उनका आज भी एक मंदिर है। और वो मंदिर कैसे बना और उनकी कहानी के पीछे क्या कुछ राज है, ये आपको हम बताते हैं।
श्री राम के साथ उनके भाइयों का ज़िक्र भी हमेशा होता है, लेकिन शायद ही आप में से किसी को पता होगा कि श्री राम की एक बहन भी थी। ऐसा माना जाता है कि भगवान राम की सबसे बड़ी बहन शांता थी। जब रामायण की बात आती है, तब शांता का ज़िक्र लगभग ना के बराबर होता है। लोग इस बात से अनजान हैं कि महाराजा दशरथ और रानी कौशल्या की सबसे बड़ी बेटी शांता थी। आज भी देवी शांता की कुछ स्थानों पर पूजा भी होती है। भगवान राम की सबसे बड़ी बहन जिनका नाम शांता था, वो महाराजा दशरथ और कौशल्या की पुत्री थी। ऐसा माना जाता है कि शांता सर्वगुण संपन्न थी और सभी क्षेत्रों में निपुण थी। ऐसा ये भी माना जाता है कि राजा दशरथ ने अपनी पुत्री शांता को अपने घनिष्ठ मित्र अंगदेश के राजा रोमपद को सौंप दिया था। पौराणिक कथाओं में इस बात का ज़िक्र है कि एक बार राजा रोमपद अपनी पत्नी वर्षिणी के साथ दशरथ और कौशल्या से मिलने आए। दरअसल वर्षिणी कौशल्या जी की बहन और श्री राम और देवी शांता की मौसी थी। उस समय वर्षिणी ने अपनी बहन से देवी शांता को गोद लेने की इच्छा जताई और कौशल्या ने शांता को अपनी बहन को सौंप दिया। इस प्रकार शांता अंगदेश की राजकुमारी बन गई। ऐसा माना जाता है कि देवी शांता वेद, कला और शिल्प कला में निपुण थी। शांता बहुत ही सुंदर थी। एक दिन राजा रोमपद अपनी पुत्री शांता से वार्तालाप में व्यस्त थे और उसी समय एक ब्राह्मण अपनी व्यथा सुनाने राजा के पास पहुँच गया। राजा उस गरीब ब्राह्मण की याचना नहीं सुन पाए और ब्राह्मण रुष्ट होकर उन्हें श्राप देकर चले गए। उस समय इंद्रदेव भी अपने भक्त का यह अपमान सहन न कर पाए और उन्होंने धरती पर सूखा कर दिया। उस समय राजा रोमपद एक ऋषि श्रृंग के पास गए, जिससे उन ऋषि श्रृंग ने सूखे से धरती को मुक्ति दिलाई। राजा रोमपद ने ऋषि श्रृंग के कार्यों से संपन्न होकर अपनी बेटी शांता का विवाह उनसे कर दिया। ऐसा माना जाता है कि शांता और ऋषि श्रृंग के पूर्वज सेंगर राजपूत हैं, जिन्हें एकमात्र ऋषि वंशी राजपूत कहा जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि सबसे पहले राजा दशरथ की पुत्री का जन्म हुआ, लेकिन पुत्री होने की वजह से वो सिंहासन पर नहीं बैठ सकती थी, इसलिए उन्होंने शांता को गोद दे दिया। जब कई सालों बाद राजा दशरथ को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई।
उस समय ऋषि श्रृंगी ने पुत्र की प्राप्ति हेतु यज्ञ करवाया, जिसमें शांता भी शामिल हुई। उस यज्ञ के बाद दशरथ को चार पुत्र हुए, श्री राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न की प्राप्ति हुई। रामायण में शांता का विस्तार से विवरण इसलिए नहीं है क्योंकि उन्होंने बचपन में ही राजा दशरथ का महल छोड़ दिया था और वो पुत्री होने की वजह से सिंहासन ना संभाल सकती थी। लेकिन आज के समय में दक्षिण के कई मंदिरों में देवी शांता और ऋषि श्रृंगी की पूजा आज भी की जाती है।
फिलहाल के लिए वीडियो में बस इतना ही। देखते रहिए पंजाब केसरी।